पासकार दोस्तों एक बार फिर से आपका श्वागत है मेरे चैनल पे आज का क्रूड ड्रग है सतावरी बहुत ही महत्पूर्ण ड्रग है ये ड्रग बहुत ही कॉमन तरीके से यूज की जाती है इसलिए मैं इसको अपने चैनल में एट कर रहा हूं तो हम फार्मा कोगनोस्ट करेंगे सतावरी का तो सतावरी सतावरी का सीनोनेम है सतमूस्ली या सतावर कहा जाता है सतावरी का प्लांट ऐसा दिखाई देता है इसका बाइलोजीकल सोर्स यह होता है सतावरी का बाइलोजिकल सोर्स क्या होता है इसका रूट पार्ट या पत्ते लीवस को हम यूज करते हैं किसका अस्परेगस रेसिमोस बिलोजिकल सोर्स देखा जाया है यह जियोग्राफिकल ही कहां कहां पाए जाता है तो एशिया में, अपरिका में, आस्ट्रेलिया में, इंडिया में सबसे ज़्यादा हिमालियन रीजन में पाए जाता है क्योंकि यह प्लांट जो है हायर एल्टिट्यूड में उखने वाले प्लांट है जैसे हम बोलते हैं, सी लेवल से जिसकी हाइट 1300 से 1400 मीटर होती है वहाँ यह पौधा बहुत अच्छा गुरो करता है सतावरी का आरगेनो लैप्टिक केरेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या हो सकते हैं तो इसके कलर जैसे लीव ग्रीन कलर का होता है यदि रूट को देखा जाए तो हलका ब्राउनिश कलर का होता है जो आपके स्क्रीन में दिखाई दे रहा है इसमें क्या है रिंकल्स पाये जाते हैं लीप्स नीडल लाइक स्टेम और कवर्ड विद रूट्स पाइन्स कुछ काटे होते हैं इसके अंदर और रूट्स जो है में कलस्टर होता है और इसमें एक चीज अंदर में वाटर कंस्टिवेंट बहुत पाये जाते हैं केमिकल कंस्टिवेंट यदि देखा जाये तो इसमें स्टेराइडल सेपोनीन पाये जाता है क्या पाये जाता है स्टेराइडल सेपोनीन जिसको बोला जाता है सतावरीन 1, सतावरीन 2, सतावरीन 3, सतावरीन 4 यह generally 0.2% present होता है जिसको बोलते हैं सतावरीन तो सतावरीन 124 इसमें steridal saponin का एक category है यह major chemical constituent है जिसका use हम अलग-अलग तरीके से करते हैं uses हम देखें तो galactogogus है, tonic है, diuretic है, anti-oxy toxic property का है और यह treatment of rheumatism में use होता है नर्वाइन disorder में use होता है और in treated of abortion and safe delivery due to the uterine blocking activity generally इसमें mensuration के irregularities में भी इसको use किया जा सकता है, है ना इसके साथ ही साथ यह anti-oxytocic है, oxytocin का काम होता है labor pain को बढ़ाना और यह anti-oxytocic का काम करता है और यह generally इनका use किया जाता है abortion purpose पे या safe delivery जब uterine blocking हो तो उस condition में सतावरी दिया जाता है अब समरी देखते हैं तो इसमें monograph of सतावरी सतावरी consists of dried root of leaves of asparagus racemosis belongs to the family liliacee यह diuretic है rheumatism में use होता है नर्वाइंग, galactogrogus है, tonic है कुछ questions है, जैसे सतावरी consists of dried root and rhizome fully ripe तो answer क्या होगा dried roots and leaves main chemical constituent क्या क्या होता है तो जैसे हमने पढ़ा सतावरी में सतावरी one to four होता है सतावरी किस purpose पर use होता है तो सतावरी जो है uterine blocking agent है और इसमें हम कुछ question ऐसे भी आ सकते हैं constituent of सतावरी, right family and biological source of सतावरी तो सतावरी इसको सतावर सतमुसली भी कहा जाता है it consists of dried root and leaves of asparagus racemosis belongs to the family liliaceae इस याद रखेंगे दोस्तों asparagus racemosis belongs to the family liliaceae सतावरी का biological source क्या है तो asparagus racemosis belongs to the family liliaceae इसका use generally galactogus है, tonic है, diuretic है, nervine है इसके साथ-साथ ये anti-oxytocic agent के रूप में काम करता है तो सतावरी बहुत ही मत्पूर है और बहुत ही इसका ज्यादा use किया जाता है धन्यवाद धन्यवाद